Welcome to my channel Sahiba creativity. आज के वीडियो में मैं आप लोगों के साथ ये hair rubber band का वीडियो शेयर कर रही हूँ, जिसको बनाना बहुत आसान है। ओनली फाइव मिनट्स में आप लोग इसको बनाकर तैयार कर सकते हैं। अपनी सूट की मैचिंग के कपड़े से बना सकते हैं और अपनी बेबीज़ के लिए बना सकते हैं। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और इसे बनाकर देखते हैं। देखिए, मैंने यहाँ पर ये दो पट्टी कट कर कर रखा है। इसकी लंबाई चौड़ाई मैं आप लोगों को दिखा देती हूँ। इसकी चौड़ाई यहाँ पर मैंने थ्री पॉइंट हाफ इंचेस रखा है और इसकी लंबाई यहाँ पर सेवनटीन इंचेस का है। इसी तरीके से हम लोगों को दो पट्टी कट कर लेना है, दो पीसेस कट कर लेना है। सबसे पहले एक पीस को लेंगे और इसको डबल में फोल्ड करेंगे और उल्टी साइड में हम लोगों को निशान लगाना है। पीछे साइड, रॉन्ग साइड में निशान लगाकर पहले एक पट्टी को तैयार कर लेना है। देखिए, इस तरीके से फोल्ड करेंगे और डेढ़ इंच में निशान लगाएंगे, ऊपर की तरफ डेढ़ इंच में निशान लगाएंगे और नीचे की तरफ देखिए इस तरीके से कॉर्नर में मिला देंगे इस निशान को। दूसरी तरफ भी हम लोगों को इसी तरीके से निशान लगा लेना है। देखिए, सिंपल है ये डोरी बनाना, बहुत ही आसान है। अगर आप लोग वीडियो को फुल वॉच करेंगे तो आसानी से ये rubber band बनाकर आप लोग तैयार कर सकते हैं। इस तरफ से भी देखिए डेढ़ इंच में निशान लगाया और नीचे की तरफ से इसको तिरछे में निशान लगा देना है। अब यहाँ पर देखिए ये एक पट्टी लिया है मैंने, इसको डबल में फोल्ड करेंगे और स्ट्रेट में सिल लेंगे। सबसे पहले हम लोगों को राउंड वाला रबर, rubber band बनाकर तैयार करना है। उसके बाद फिर हम लोगों को ये अटैच करना है, डोरी अटैच करना है। देखिए स्ट्रेट में सिल लिया है मैंने, इसको सीधा करना है। आप लोग चाहें तो पेन, पेंसिल, किसी भी पतली चीज़ की मदद से इसको इस तरीके से सीधा कर लीजिएगा। मैंने यहाँ पर पिरेक का यूज़ किया है, इसको सीधा कर लेंगे। देखिए यहाँ पर ये सीधा हो चुका है। और यहाँ पर मैंने ये एक इलास्टिक कट कर कर रखा है। देखिए यहाँ पर मैंने एक इंच का इलास्टिक यूज़ किया है। इस तरीके का rubber band बनाने के लिए आप लोग अगर चौड़ी इलास्टिक का यूज़ करेंगे तो ही ये अच्छा लगेगा। और इसकी लंबाई सेवन इंचेस रखा है मैंने। अगर आप लोग छोटी बच्ची के लिए बना रहे हैं तो आप लोग इलास्टिक सिक्स इंच या फाइव, फाइव इंच का भी रख सकते हैं। देखिए इसके अंदर इलास्टिक को डालना है। दूसरे हाथ से हम लोगों को इलास्टिक को पकड़ कर रखना है, वो अंदर की तरफ ना जाए। देखिए इस तरीके से मैंने यहाँ पर अंदर की तरफ डाल लिया है और इसको हाफ इंचेस में इस तरीके से टाँका लगाते हुए सिल लेंगे। टाँका अच्छी तरीके से लगाना है ताकि ये खुले नहीं और एक्स्ट्रा पार्ट को कट कर लेना है। देखिए इस तरीके से हाथ से सेट करना है, पूरी राउंड में हाथ से इस तरीके से सेट कर लेंगे और जो हम लोगों ने स्टिचिंग किया था वो अंदर की तरफ चला जाएगा। और ये जो एक्स्ट्रा पार्ट है उसको भी हम लोगों को कटिंग कर लेना है, जो धागा वगैरह दिख रहा है उसको भी कटिंग कर लेंगे। देखिए इस तरीके से यहाँ पर एक्स्ट्रा धागा को कट कर लेंगे और अंदर की तरफ दो पॉइंट कपड़े को फोल्ड करते हुए स्ट्रेट में सिल लेना है ताकि इसका फिनिशिंग अच्छे से दिखे। देखिए इस तरीके से फोल्ड करेंगे, पूरी राउंड में फोल्ड कर लेना है और इसमें भी स्टिचिंग लगा लेना है। ये rubber band यहाँ पर बन चुका है। अगर आप लोग चाहें तो इसको ऐसे भी यूज़ कर सकते हैं, सिंपल इसको रख सकते हैं। अब मैं आप लोगों को डोरी बनाकर दिखाती हूँ। देखिए इस तरीके से इसको सेट कर लिया है मैंने। अब ये वाला जो हम लोगों ने एक पार्ट और रखा है, इसको भी देखिए जहाँ से हम लोगों ने निशान लगाया था वहाँ से हम लोगों को स्टिचिंग कर तिरछे में देखिए इस तरीके से स्टिचिंग करेंगे। यहाँ पर रोक कर कपड़े को घुमा लेंगे और स्ट्रेट में स्टिचिंग कर लेंगे। हाफ में रोक कर दो से तीन इंच का गैप देना है और फिर स्टिचिंग करना है। हम लोगों को ये जो गैप हम लोगों ने दिया वहाँ से ही हम लोगों को सीधा करना है और यहाँ पर भी तिरछे में स्टिचिंग कर लेंगे और जितना भी एक्स्ट्रा fabric है उसको कट कर लेना है। दोनों तरफ का एक्स्ट्रा fabric को कट कर लेना है और इसको सीधा करना है। देखिए इसको सीधा किस तरीके से करना है, जो हम लोगों ने बीच का गैप दिया वहाँ का धागा को कट कर लेंगे और आप लोग पेन पेंसिल की मदद से सीधा कर सकते हैं। देखिए इस तरीके से सीधा करेंगे और जो बीच का गैप है वहाँ पर अच्छी तरीके से इसको निकाल कर कॉर्नर अच्छी तरीके से निकाल लेना है। कॉर्नर अच्छी तरीके से निकालेंगे तो ही आप लोगों का ये जो हम लोगों ने इस तरीके से तिरछा वाला शेप बनाया है वो अच्छे तरीके से दिखेगा। देखिए यहाँ पर दूसरी साइड भी मैं इसी तरीके से ही सीधा कर रही हूँ। इसको मैंने यहाँ पर कॉर्नर निकाल लिया है अच्छी तरीके से, इसको मैंने यहाँ पर सीधा कर लिया है। अब जो ये ओपन साइड है इसको भी हम लोगों को स्टिचिंग कर लेना है। देखिए यहाँ पर इस तरीके से मैंने स्टिचिंग कर लिया है। अब ये जो हम लोगों का जॉइंट था, जॉइंट में देखिए इस तरीके से रखेंगे और डबल में हम लोगों को देखिए इस तरीके से जॉइंट को कवर कर लेना है ताकि जॉइंट ना दिखे, फिनिशिंग अच्छे से दिखे। और यहाँ पर बराबर करके रखना है। देखिए इस तरीके से बराबर कर लेंगे, दोनों बराबर होना चाहिए। और एक देखिए इस तरीके से एक को उठाकर दूसरे साइड में इस तरीके से रखेंगे और इसको स्टिचिंग करना है। देखिए इस तरीके से कवर करते हुए इसको, जो हम लोगों का बीच का जॉइंट है उसको कवर करते हुए इसको स्टिचिंग कर लेना है, टाँका लगाते हुए स्टिचिंग करना है। और यहाँ पर ये rubber band बनकर तैयार हो चुका है। तो ये कैसा लगा आप लोगों को आज का वीडियो कमेंट कर कर ज़रूर बताइएगा। ये सिंपल है ना फ्रेंड्स, तो आप लोग बनाइएगा अगर तो कमेंट कर कर ज़रूर बताइएगा। और चैनल पर न्यू है तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। मैं ऐसे वीडियोज़ आप लोगों के लिए लाती रहूँगी। 500 तक का हम लोगों का यूट्यूब फैमिली पहुँचने वाली है, तो जल्द से जल्द पहुँचा दीजिए। Thanks.